जैसा कि आप लोग देख सकते है हमारी अभी Echo Dot को Power Supply के साथ कनेक कर दिया है कुछ देर में On हो जाएगा On होने की Light है Blue जब ये Blue Light On हो जाएगी हमें कुछ देर और वेट करना है जब ये Light Blue Light Orange Turn होगी ताकि हमें पता चल जाए कि अब ये Ready है अपने Alexa आप के साथ Connect होने के लिए जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि Echo Dot में Orange Light शो कर दिया गया है जैसे ही Orange Light शो करेगा ठीक है That Means It Is Ready तब आप Play Store में जाके Alexa आप को डाउनलोड करना है प्ले स्टोर में जाके Search बटन पर लिखी आप Alexa आपको Amazon Alexa करका पॉप अप आ जाएगा आपको ये इंस्टॉल करना है जो कि मैं भी इंस्टॉल कर रहा हूं ये इंस्टॉल करने में कुछ टाइम लग सकते है डिपेंडिंग अपन ये इंटरनेट ये 65 to 67 MB का आप आता है जब तक ये डाउनलोड हो रहा है मैं आपको बता दू कि Alexa एक portable speaker नहीं है आप इसे बाहर ले जाके नहीं चला सकती ये direct आपके power supply से ही चलता है and Alexa या Echo Dot यूज करती है आपके Wi-Fi को गाना बजाने के लिए गाना बजाने के लिए इसमें दो साइट है Amazon Music and Savan जो की आपके preference के हिसाब से आप select कर सकते हैं यही Amazon Alexa app के through ठीक है and ये install हो गया है अब मैं इसे खोलूँगा जैसे ही आप Alexa app खोलेंगे अपने phone में आपको starting में अपने Amazon ID से login करना होगा ठीक है क्योंकि जैसे ही आप अपने Amazon ID से login करते ही ये device आपके Amazon ID के through link हो जाता है ठीक है ये register हो जाता है आपके Amazon ID पे तभी ये Amazon आपके अपके Amazon account से आप control कर सकते हैं और बाकी कोई control नहीं कर सकते हैं दब तक आप उतको privilege नहीं देंगे तो अब आएगा Amazon echo dot को setup करने का option तो मैं Amazon echo को setup चाहूंगा और नीचे echo dot पे select करूंगा and select करने के लिए setup करने के लिए आपको जाना है जाना अपने phone के settings में Bluetooth on कर देना है क्योंकि Bluetooth से ही pair होके आप इसके further settings को analyze and modify कर सकते हैं Bluetooth connect होने में थोड़ी time लगेगी and ऐसे कि आप देख सकते Bluetooth में आ गया Echo V26 मैंने उसे select कर दिया and now it is setting for Wi-Fi network make sure कि your Wi-Fi network is on ठीके अगर आपके घर पे Wi-Fi नहीं है तो भी आप अपने phone के Wi-Fi से इसे use कर सकते हैं इसमें कोई problem नहीं हो जैसे कि मैंने अपना Wi-Fi का password अब डाल दिया है अब यह connecting हो रहा है जैसे कि यह connect हो जाएगा तो orange L80 है यह change होके blue हो जाएगी and you will get a pop-up saying that it is connected to your Wi-Fi जब यह Wi-Fi से connect होगा तो आपको option आएगा क्या आप Alexa को external speaker के साथ connect करना चाहते थूँ if आपके पास नहीं है तो आप इस direct को skip कर सकते है तो मैं गलती से connect करने का कोशिश करता हूँ तो जैसे कि यह aux में दबाया तो आपको setup option आ रहा है इसके बाद आप बैक चाहिए ठीक है बैक जाएगे तो आपको options आएगा things you can do with Alexa तो आपको एक skill set मिलेगी skills आप Alexa में enable कर सकते हैं कि क्या skill आपको चाहिए Alexa में तो वो skill के हिसाब से आपके Alexa आपके response करेगी skills are giving applause आप a devotional song सुन सकते हैं आप nursery rhyme बजा सकते हैं आप news सुन सकते हैं हिंदी में English में जैसी आपकी मर्जी आप उसके हिसाब से अपने Alexa को totally customize कर सकते हैं and kids friendly भी बना सकते हैं कि यह आपके kids के हिसाब से भी काम करेगी जैसे ही आप यह select करेंगे kids friendly तो यह आपके kit के हिसाब से उन्हें nursery rhyme या उन्हें news या उन्हें GK questions बता सकती है आप Alexa के साथ true and false भी खेल सकते हैं which is a very good game to increase your general knowledge and आप Alexa के साथ drop, paper, scissors भी खेल सकते हैं यह सब इसके skill set में included है already आपको बज जाके app में इस तब चीज को enable करना है खोजना है and जो आपको जरूरत है उसे enable कर दीजे जो आपको नहीं जरूरत है आप उसे disable कर दीजे Alexa, play on and on Here's On and On by Cartoon featuring Daniel Levi on Amazon Music Hold me close till I get up Time is barely on my side I don't wanna waste what's left The storms we chase are leading us And love is all we'll ever trust If you like the video make sure you hit the like button And you have anything to say please light it down in the comment section below And please subscribe to my channel for more unboxing videos and tech related stuffs Thank you